Swadesh पर मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और आप देख रहे हैं Aaj Ka Bazaar। और अब हम आगे आपको बताएंगे कि आज दिन भर बाजार का सेटअप कैसा रहा, किस तरह की ट्रेडिंग हुई, कौन-कौन सी अहम खबरें आई बाजार आ, मार्केट के दौरान, ये सब हम एक एक करके आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले मार्केट का ही चेक ले लेते हैं। और आज हमने देखा लगातार चौथे दिन तेजी देखने को मिली और Bank Nifty ने फिर से अपना नया रिकॉर्ड बनाया है। और कहां-कहां से कंट्रीब्यूशन दिखा है और दिन भर किस तरह की ट्रेडिंग हुई है, ये समझ लेते हैं। और हमारे साथ मानसी जुड़ चुकी हैं पूरा अपडेट लेकर। मानसी, गुड आफ्टरनून, बताइए।
बिल्कुल, तो बाजार की शुरुआत म्यूटेड जरूर रही, लेकिन लास्ट आवर ऑफ ट्रेड में मार्केट ने अपने आप को संभाला और इनफैक्ट Bank Nifty की तरफ से तो आउट परफॉर्मेंस देखने को मिली। अच्छे खासे एक्शन के साथ चवालीस हजार चार सौ छियासी के रिकॉर्ड स्तर भी हमने देखे और Bank Nifty जब क्लोज हुआ तब भी करीब 120 अंकों की मजबूती के साथ यहाँ पर अच्छा एक्शन देखने को मिला। ऑफकोर्स ब्रॉडर इंडेक्सेस और Nifty ने भी निचले स्तरों से रिकवरी दिखाई, तो क्लियरली बाजार ने दिन भर की जो सुस्त चाल दिखाई आखिरी घंटे में उस चाल को पकड़ कर कह सकते हैं कि सपोर्ट्स डेवलप करते हुए रिकवरी मोड जो है उसे अच्छा खासा दिखाया। स्टॉक स्पेसिफिक मूवमेंट की अगर बात करेंगे, कुछ तमाम सेक्टर्स, कुछ तमाम पॉकेट्स में अच्छा खासा एक्शन भी देखने को मिल रहा था। रिजल्ट लास्ट लेग में हम जरूर चल रहे हैं, लेकिन रिजल्ट स्पेसिफिक ही ट्रेड्स भी नजर आ रहे हैं, जहां जहां कैश मार्केट हो, चाहे फिर बड़ी दिग्गज कुछ कंपनियां जैसे कि आ, जिनके रिजल्ट्स आते हुए दिख रहे हैं, अच्छे रिजल्ट्स पर रिएक्ट कर रहे हैं पॉजिटिवली और कमजोर रिजल्ट्स पर नेगेटिव रिएक्शन। बैंक्स फाइनेंशियल्स ने सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट किया, मार्केट को सपोर्ट किया। अगर बाजार के हीट मैप को देखने जाएं, Closing के दरमियान भी हमने देखा Kotak bank, Axis bank, ICICI bank, Bajaj finance जैसे काउंटर्स थे जो कि काफी अच्छा रिएक्ट कर रहे थे। और इसके साथ साथ इन्फोसिस के स्टॉक पर भी नजर रखनी चाहिए, वहां पर भी हरे निशान के साथ आज ट्रेड्स क्लोज होते हुए दिखे। सपोर्ट कहां से नहीं मिले या गिरावट कहां हाथ लगी। एल एंड टी के स्टॉक ने कमजोरी दिखाई, सन फार्मा में गिरावट थी लेकिन उसका विपरीत एक्शन कह सकते हैं औरोबिंदो फार्मा में पॉजिटिविटी थी, क्योंकि आज सुबह हमने दो पॉजिटिव ब्रोकरेज रिपोर्ट्स देखी और उसका असर था जो कि औरोबिंदो फार्मा में अच्छे खासे एक्शन के साथ करीब छह सात परसेंट के मूव्स देखने को मिले। इसके ठीक पीछे हिंडाल्को, टेक महिंद्रा, एसबीआई जैसे स्टॉक्स थे जो कि आज परफॉर्म नहीं कर पा रहे थे। ब्रॉडर इंडेक्सेस की जहां हम बात कर रहे हैं, ब्रॉडर इंडेक्सेस में mid cap cement plays, mid cap chemical plays, mid cap IT, mid cap banks जैसे स्पेसेस थे जहां पर अच्छा एक्शन था। स्टॉक स्पेसिफिक औरोबिंदो फार्मा के साथ साथ आरईसी, पीएफसी, रैमको सीमेंट जैसे चार्ट्स थे जो कि अच्छा खासा एक्शन दिखा रहे थे। अब एमएससीआई में बदलाव जो कि लागू होने वाले हैं उसका भी impact inclusion Max health care, HAL, Sona BLW जैसे स्टॉक्स में होगा। एचएएल के स्टॉक प्राइस में हमने अच्छा एक्शन भी देखा। स्टॉक स्पेसिफिक हमने बाजार को समझा, काफी हद तक स्टॉक स्पेसिफिक मूव्स ही नजर आए। इंडेक्स ने लास्ट आवर में परफॉर्म किया, लेकिन सेक्टर स्पेसिफिक अप्रोच को अगर जानेंगे, FMCG, media, financial services, banks financials और IT में हमने एक्शन देखा, जबकि उसके सामने पीएसयू बैंक आज नहीं चल रहे थे। फार्मा ने भी बैक सीट ली, एनर्जी, ऑटो और मेटल्स में भी लाल निशान के साथ ट्रेड्स क्लोज होते हुए दिखे। तो और ओवरऑल हम कह सकते हैं कि एक म्यूटेड स्टार्ट, लेकिन एट द एंड हमने देखा बाजार ने अपने आप को बेहतरीन तरीके से संभाला और अच्छी खासी मजबूती के साथ ही इंडेक्सेस में भी ट्रेड्स क्लोज हुए।
ठीक है, तो ये है दिन भर का सेटअप। बहुत बहुत शुक्रिया मानसी आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। अब आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं कुछ नतीजों की। और कमज़ोर नतीजों के बाद हमने देखा कि जुबिलेंट फार्मोवा में कमज़ोरी आज देखने को मिली है, भारी गिरावट वहां पर हुई। तो इस गिरावट की वजह क्या थी ये बताने के लिए सृष्टि हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। सृष्टि बताइए।
देखिए जुबिलेंट फार्मोवा आज सात परसेंट की गिरावट दिखा रहा है। शुरुआती दौर में हमने नौ परसेंट की भी यहाँ पे गिरावट आते हुए देखी और कई सारी नेगेटिव न्यूज़ फ्लो के चलते आप देखिए ये स्टॉक में गिरावट है। सबसे पहले कंपनी के नतीजों की बात करते हैं। काफ़ी कमज़ोर नतीजे रहे हैं, जहां पे कंपनी के मार्जिन्स भी साल दर साल गिरते हुए नजर आए हैं। साथ ही बाकी सभी पैमानों पे भी साल दर साल कटौती हुई है और साथ ही कंपनी का जो कर्जा है वो बढ़ते हुए नजर आया है। एफ वाई ट्वेंटी थ्री में करीब बाईस सौ करोड़ के आसपास कंपनी का जो है कर्जा आ चुका है, जो कि पिछले साल करीब उन्नीस सौ पचास करोड़ के आसपास था। अब हम देखेंगे कर्जे में बढ़ोतरी क्यों आई है, क्योंकि कंपनी लोन ले रही थी, कंपनी नया फंडिंग ले रही थी अपनी मॉन्ट्रियल की एक फैसिलिटी को एक्सपैंड करने के लिए, और उसको लेके ही आज एक नेगेटिव खबर आई है जहां पे यूएसएफडीए ने इनकी मॉन्ट्रियल जो सीएमओ प्लांट है उसको जो है ओएआई का स्टेटस दे दिया है। अब ओएआई क्या होता है? ऑफिशियल एक्शन इंडिकेटर, जहां पे जब तक जितनी भी चीज़ें ठीक नहीं पाई गई हैं उनका रिजोल्यूशन नहीं हो जाता है, कोई भी नए प्रोडक्ट्स का अप्रूवल उस पर्टिकुलर प्लान से नहीं मिलेगा। और साथ ही आ, ये एक नेगेटिव खबर है क्योंकि कंपनी जो है एक्सपेंशन प्लान कर रही थी जहां पे अगले पाँच साल में अपनी कैपेसिटी डबल करने के लिए आ, योजना बना रही थी, साथ ही कर्जा भी ले रही थी। और तीसरा जो इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट आया है वो है मैनेजमेंट चेंज, जहां पे कंपनी के MD mister Hari S mister Hari S Bhartia जो है उन्होंने एमडी के पद से इस्तीफा दे दिया है। बट इसके अलावा एक दूसरा अपॉइंटमेंट मिस्टर भारतिया का है, जहां पे मिस्टर प्रियाव्रत भारतिया अब कंपनी के एमडी की पोस्ट संभालेंगे। तो ये कुछ तमाम खबरें हैं जिसके चलते आज स्टॉक में हम गिरावट देख रहे हैं।
हम्म चलिए बात करते हैं सीमेंट कंपनियों की। और दक्षिण भारत में सीमेंट की कीमतों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, जिसका कि असर आज हमने तमाम सीमेंट का स्पेस में भी देखा। तो इससे जुड़ी जानकारी लेकर हमारे साथ मानसी दोबारा से जुड़ चुकी हैं। मानसी बताइए।
बिल्कुल, तो दो चीज़ें हैं जिस पर फोकस करना होगा। आ, सीमेंट की कीमतों में बढ़ोतरी का ट्रेंड है और ये ट्रेंड वापस से खुला है। मई में सीमेंट की कीमतों में दक्षिण भारत की सीमेंट प्लेयर्स जो हैं उन्होंने दामों में बढ़ोतरी की। और दूसरी जो इनके इंटरनेशनल प्राइसेस या फिर कॉस्ट की बात करें, कॉस्ट कम हो रहे हैं, तो क्लियरली कॉस्ट या एक्सपेंसेस कम हो रहे हैं और दामों में बढ़ोतरी हो रही है, जो कि सीमेंट सेक्टर को खासतौर से छोटी मझौली कंपनियों को मदद कर रहे हैं। दक्षिण भारत में जो दाम बढ़े हैं, डीलर्स के मुताबिक मई में सीमेंट कंपनियों ने अपने दाम बढ़ाए हैं दस से पंद्रह रुपये प्रति बोरी। और आपको बता दें मई दक्षिण भारत में कीमतों में सबसे ज्यादा बढ़ोतरी का ट्रेंड देखने को मिला है।
अब अनुमान ये भी है लेटेस्ट चैनल चेक्स की अगर माने तो मई में तो दामों में बढ़ोतरी हुई है, लेकिन जून के लिए भी अनुमान ये निकल कर आ रहा है कि प्राइसेस जो है उसमें बढ़त देखने को मिल सकती है। तो जब सीमेंट प्लेयर्स के लिए प्राइसेस में बढ़ोतरी होगी तो एक इवेंचुअल इम्पैक्ट है जो कि एक लिस्टेड प्लेयर्स पर देखने को ज़रूर मिलेगा। आपको ये भी बताएँ कि एक बड़ी राहत की खबर है और इंटरनेशनल प्लेयर्स जिसकी मैं बात कर रही थी, इंटरनेशनल मार्केट में जिस तरह के मैं सिनेरियोज की बात कर रही थी, जो कोल और पेटकोक प्राइसेस हैं वो घट रहे हैं, वॉल्यूम रियलाइजेशन मैच हो रहे हैं, डिमांड जो है वो इंटैक्ट है। ऑफकोर्स आने वाले दिनों में जब मानसून की शुरुआत होगी तो डिमांड को लेकर एक फ्लक्चुएशन ज़रूर देखने को मिलेगा, लेकिन इस वक्त जो सिनेरियोज हैं वो क्लियरली सीमेंट प्लेयर्स के लिए सारे के सारे फैक्टर्स पॉजिटिव है और उनमें ये प्राइसेस का बढ़ना जो है वो इस वक्त सीमेंट सेक्टर के लिए काम कर रहा है।
बिल्कुल, तो ये थी खबर सीमेंट कंपनियों से जुड़ी। और अब बात करते हैं एमएससीआई इंडेक्स में होने वाले बदलाव की, और कल से ये बदलाव होने जाने होने वाले हैं। इन शेयरों पर इसका असर पड़ेगा, ये बताने के लिए सौमित हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सौमित बताइए।
एमएससीआई के चेंजेस पहले ही अनाउंस कर दिए गए थे, बट जो एडजस्टमेंट डेट है वो कल की है। मतलब जो भी इनफ्लोज या आउटफ्लोज जो चेंजेस हुए हैं उन शेयर्स में कल देखने को मिलेंगे। अब अनुवामा के हिसाब से जो नेट इनफ्लो हो सकता है इंडिया में वो करीब 500 मिलियन यूएस डॉलर्स का है। अब स्टॉक स्पेसिफिक अगर हम बात करें तो इंक्लूजन्स में नाम है मैक्स हेल्थ केयर का, जिसमें सबसे ज़्यादा इनफ्लो होगा करीब 312 मिलियन यूएस डॉलर्स का, जो कि करीब नाइन टाइम्स है उसके ट्वेंटी डे एवरेज वॉल्यूम के सामने। उसके अलावा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स और सोना बीएलडब्ल्यू ये दोनों ही स्टॉक इंक्लूड हुए हैं, जिनमें इनफ्लोज करीब one seventy to one ninety six million US dollars का होगा, जो कि करीब फाइव टू सेवन टाइम्स इसके ट्वेंटी डे एवरेज के वॉल्यूम के सामने है। अब एक्सक्लूजन के सामने अगर हम बात करें तो Adani transmission, Adani total gas और इंडस्टार्स ये तीनों ही स्टॉक एक्सक्लूड होने वाले हैं इंडेक्स के, जिसकी वजह से जो आउटफ्लो होगा वो करीब 84 to 190 million US dollars होगा, जो कि करीब 5 टू 10 टाइम्स है इसके ट्वेंटी डे एवरेज वॉल्यूम के सामने। अब वेट एडिशंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कोटक महिंद्रा बैंक फोकस में आता है, इस स्टॉक में सबसे ज़्यादा इनफ्लोज आने की एक्सपेक्टेशंस है, क्योंकि जो कोटक महिंद्रा बैंक का वेटेज है इंडेक्स में वो बढ़ गया है और इनफ्लोज जो होंगे वो करीब 800 मिलियन यूएस डॉलर्स का होगा, जो कि करीब 8 टाइम्स है इसके 20 डे एवरेज वॉल्यूम के सामने। उसके अलावा अगर हम देखें तो O N G C, UltraTech, Indigo, N T P C और पावर ग्रिड ये सभी की स्टॉक्स है जिसमें करीब 50 to 71 million US dollars की इनफ्लोज एक्सपेक्टेड है, जो कि करीब टू टू एट टाइम्स इसके ट्वेंटी डे एवरेज वॉल्यूम के सामने है। उसके अलावा J S W steel, Shree cement और बी पी सी एल पे भी फोकस रहेगा, क्योंकि करीब 35 to 73 million US dollars के आउटफ्लोज एक्सपेक्टेड है, क्योंकि ये तीनों ही स्टॉक्स के वेटेजेस कम हुए हैं, जिसके वजह से आउटफ्लोज होने वाले हैं और जो आउटफ्लो का अमाउंट है वो करीब थ्री टू फाइव टाइम्स है इसके ट्वेंटी डे एवरेज वॉल्यूम के सामने।
चलिए बात करते हैं कुछ और भी नतीजों की, और अदानी पोर्ट्स अपने नतीजे घोषित करने वाला है। क्या अनुमान है नतीजों का, ये बताने के लिए हमारे साथ अंकिता जुड़ चुकी हैं। अंकिता बताइए।
इनके रिजल्ट्स के बारे में बात करें तो क्या है जो स्ट्रीट्स एक्सपेक्ट कर रही है, आइए जानते हैं। आ, हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो अदानी पोर्ट्स के नंबर्स हैं कंसोलिडेटेड बेसिस पे, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे उनके रेवेन्यूज़ ऊपर आ सकते हैं और approximately six percent year on year basis पे। उनके नेट प्रॉफिट में हमें बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है twenty one percent on year on year basis की। एबिडा भी 4.6 परसेंट से ऊपर आ सकता है, लेकिन जो एबिडा मार्जिन है वो 6.1 परसेंट पे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वर्सेस 6.2 परसेंट जो लास्ट ईयर हुआ था। आइए देखते हैं क्या और क्या क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है। हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो वॉल्यूम है वो कम से कम 10 परसेंट ऊपर होगी इनकी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। हाईएस्ट एवर वॉल्यूम ये uh, देखने को मिल सकती है हमें। हम लोग ये भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो उनका जो पोर्ट रेवेन्यूज़ है उसमें ग्रोथ आ सकती है 38 परसेंट की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और पोर्ट के एबिडा मार्जिन भी ग्रो कर सकता है 69 परसेंट से। अगर बात करें इनकी लॉजिस्टिक सेगमेंट की, तो लॉजिस्टिक्स सेगमेंट में एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ये जो इनकी रेवेन्यू ग्रोथ है वो thirty percent on year on year basis आ सकती है और मार्जिन की ग्रोथ 30 परसेंट देखने को मिल सकती है। अगर इसके हम इम्प्रूवमेंट वॉल्यूम्स में जो रेवेन्यूज़ में इम्प्रूवमेंट आएगी वो प्राइमरली क्या ड्राइविंग फैक्टर्स रहेंगे उसके उसके ड्राइविंग फैक्टर्स इनकी ऑर्गेनिक वॉल्यूम ग्रोथ रहेगी, इनकी जो रियलाइजेशन में ग्रोथ है वो देखने को मिलेगी और बूस्ट जो आने वाला है वो है गंगावरम के वॉल्यूम से जो हम लोग हाई सिंगल डिजिट्स में एक्सपेक्ट कर रहे हैं उसके कारण हम लोग इम्प्रूवमेंट देख सकते हैं वॉल्यूम्स में और रेवेन्यूज़ में भी। और इनकी जो अंडरलाइंग कंपेरेबल वॉल्यूम ग्रोथ है वो कंटिन्यू रहेगी, impacted by weakness in country level demand and जो एक्सपोर्ट कर्ब्स हैं उसके चलते। और इसी के चलते जो इनके की ट्रिगर्स जो हमें लुकआउट करने पड़ेंगे वो है इनकी जो इंटीग्रेशन प्लान है हाइफा पोर्ट की जिन्होंने एक्वायर किया था जनवरी में, उसे किस तरह से इंटीग्रेट किया गया है वो एक चीज़ केयरफुली देखने वाली बात होगी। और मार्जिन पे जो इम्पैक्ट आएगा, जैसे हमने बताया कि वो मार्जिन में मार्जिन में थोड़ी सी कम आ सकते हैं लास्ट ईयर से, वो मार्जिन में जो इम्पैक्ट हुआ है revenue mix and operating cost का, वो देखने वाली बातें हैं। ये रहेंगे उनके की ट्रिगर्स।
हम्म बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया अंकिता आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। अब आगे बढ़ते हैं और रुख करते हैं एक कॉर्पोरेट का और दिग्गज डेयरी कोऑपरेटिव अमूल की FMCG और फास्ट फूड सेगमेंट में विस्तार की बड़ी योजना है। अमूल के ग्रोथ प्लान पर हमारी संवाददाता ऐश्वर्या पाटिल ने एमडी जयंत मेहता से खास बातचीत की। आइए आपको सुना देते हैं कॉन्वर्सेशन।
आप नए एमडी है अमूल के, as the new MD, as Jayen Mehta, आपका क्या व्यू है, आप अमूल को किस तरफ ले जाना चाहते हैं आगे फिर?
सबसे पहले तो देश की सबसे बेहतरीन और सबसे बड़ी डार्क चॉकलेट फैक्ट्री में आपका स्वागत है।
देश भर में पॉपुलर डार्क चॉकलेट की श्रेणी यहाँ पे बनती है और आप जैसे कस्टमर्स की वजह से ही आज अमूल इतना बड़ा ब्रांड बन चुका है इस कैटेगरी में भी। अमूल की बात करें तो 1946 1946 में अमूल की स्थापना हुई और तब से लेके पिछले 77 साल में आज अमूल देश की सबसे बड़ी FMCG ब्रांड बन चुका है। पिछले साल हमारा सेल्स टर्नओवर बहत्तर हजार करोड़ यानी कि 9 बिलियन यूएस डॉलर था और विश्व की आठवीं नंबर की सबसे बड़ी डेयरी कोऑपरेटिव जो मिल्क हैंडल करती है उसके तौर पे हम उभर चुके हैं। हमारी जो गणना है, जिस हिसाब से हम काम कर रहे हैं, उस हिसाब से वर्ल्ड की टॉप थ्री में हमको अगले पाँच साल में पहुँचना है in terms of milk processing capacity. और ये मुमकिन है क्योंकि हमारे साथ छत्तीस लाख किसान जुड़े हुए हैं, हमारे अठारह जिला संघ है, हमारी पचासी ब्रांचेस हैं, देश में पंद्रह हजार से ज्यादा डिस्ट्रीब्यूटर भाई बहन हैं और दस लाख से ज्यादा दुकानों में अमूल का माल बिकता है। तो ये एक मजबूत कड़ी है जो अमूल को एक लाख करोड़ अगले तीन साल में पहुँचाने का ध्येय लेके काम कर रही है और सबकी संगठन की भावना से और साथ में हमारे साथ है रोज का करीबन तीन सौ लाख लीटर दूध। तो ये दूध का ग्रोथ, ये प्रोडक्ट का मार्केट एक्सपांशन, ये सब की वजह से हमें विश्वास है जो चुनौती हमारे सामने है सेल्स टारगेट अचीव करने की, हम जो नई श्रेणियाँ में जा रहे हैं, खास करके ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स में जा रहे हैं, तो हमें विश्वास है कि अगले कुछ महीनों में आपके किचन में जो भी आप आइटम्स इस्तेमाल करेंगे वो तो आइदर अमूल दूध की और डेयरी प्रोडक्ट्स की जो श्रेणी है उसमें से करेंगे और या फिर अमूल की ऑर्गेनिक प्रोडक्ट से करेंगे। तो इस श्रेणी में हम हमने करीबन आठ से दस प्रोडक्ट्स लॉन्च कर दिए हैं। अमूल का ऑर्गेनिक आटा, अमूल का ऑर्गेनिक राइस, बासमती, हर तरह की दालें और साथ में मसाले, गुड़, चीनी, ये सब भी हम ऑर्गेनिक में लॉन्च करने जा रहे हैं। तो किसानों को जोड़ने की जो अमूल के मॉडल की जो भावना है उसको हम दूध के सिवा बाकी सब प्रोडक्ट्स में भी ले जाके एक संपूर्ण food brand, the taste of India जो है हमारा स्लोगन, उसको एक really in real terms unfold करना।
हाँ, तो डिवर्सिफिकेशन इसका नया पड़ाव होगा, अमूल का नया पड़ाव होगा। और आ, हम जब आनंद में आए तो हमने देखा यहाँ पर एक अमूल फूड लैंड है, अमूल ग्रीन का एक स्टोर फॉर्मेट देखा गया। आ, इसके अलावा हमें आपके स्टाफ ने जो है कुछ फ्रोजन प्रोडक्ट्स भी चखने को दिए थे आ, और काफ़ी सारे अदर फॉर्मेट्स जैसे ऑर्गेनिक फूड का बिजनेस आप देख सकते हैं। तो एक डेयरी डेयरी प्रोडक्ट से अमूल अब डिवर्सिफाई होने जा रहा है, तो किस तरह का डिवर्सिफिकेशन हम देखेंगे? 98 फैक्ट्रीज से प्लस कितना ऐड करने वाले हो आप और किस तरह का इन्वेस्टमेंट देख रहे हैं इन नए बिजनेसेस के लिए?
से अमूल एक कड़ी है, एक माध्यम है किसानों को कंज्यूमर्स से जोड़ने की। तो ये डाइवर्सिफिकेशन की बात कर रहे हैं, एक्चुअली स्ट्रेंथनिंग की बात कर रहे हैं bonds between producer and consumer. तो अपने आपने फूडलैंड की बात की तो कंज्यूमर्स जो घर पे खाना बनाते हैं, आजकल ईटिंग आउट का भी एक फैशन हो गया है। तो हमने सोचा कि क्यों ना हम अपनी जो बेहतरीन प्रोडक्ट्स है, और अभी हम दूध दही के साथ हम तेल भी अपना बनाते हैं, हम ऑर्गेनिक दाल चावल भी करते हैं, तो उसी सब प्रोडक्ट से अमूल ब्रेड भी करता है, तो उसी सब प्रोडक्ट से हम क्यों ना व्यंजन बना के सर्व करें।